नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके लिए uncertainty Analysis के बारे में बताऊंगा। इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल सब्जेक्ट के अंदर मेजरमेंट में uncertainty Analysis क्या होता है और कितने प्रकार का होता है। तो आइए दोस्तों देखते हैं uncertainty Analysis. तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको समय से मिल सके। तो uncertainty Analysis, तो सबसे पहले दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है कि जो एरर होती है, एरर का मतलब होता है किसी भी ऑब्जेक्ट की एक्चुअल वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू जो हम मापते हैं उसका जो अंतर होता है, that, that is called error. उसको हम क्या बोलते हैं? एरर बोलते हैं। लेकिन दोस्तों कई जगह पे क्या दिक्कत होती है कि जो हमें एक्चुअल वैल्यू होती है वो पता नहीं होती है। अब जैसे आपको स्केल से माप रहे हैं तो इसको स्केल एक नॉन वैल्यू है, तो हमें मालूम है स्केल 10 सेंटीमीटर का है तो हम 10 सेंटीमीटर का स्केल से इजीली मेजर कर सकते हैं। लेकिन सपोज मान लो कि आपको पता ही नहीं है, इसके बाद आप किसी टेक्निक, किसी मेजरिंग डिवाइस से कोई भी डायमेंशंस को मेजर करते हो तो उसको हम बोलते हैं, उसमें जो एरर्स आती है या उसको करेक्ट मेजर करना संभव नहीं होता है, पॉसिबल नहीं होता है। तो वहां पे क्या होता है, एक प्रोबेबिलिटी निकाली जाती है, उसके अंदर जो रिजल्ट्स होता है, रिजल्ट्स को कंबाइन करते हैं तो उसमें हमको एक uncertainty मिलती है। तो means uncertainty analysis is a method of identifying and quantifying possible error in measurement. Means uncertainty जो Analysis है, यह एक प्रक्रिया है या विधि है जो पहचाना जाता है identifying and quantifying, quantifying possible error in the measurement. Measurement के अंदर क्या संभव एरर्स या मिस्टेक हो सकती है। Uncertainty analysis is performed during the design stage of experiment. जब हम कोई रिसर्च काम करते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करते हैं, तो एक्सपेरिमेंट के दौरान क्या होता है, uncertainty Analysis को परफॉर्म किया जाता है। To assist in the selection of measuring device. किसी भी मेजरिंग डिवाइस के सिलेक्शन को जब हम लेते हैं कि साहब हम वर्नियर कैलिपर से मेजर करेंगे या माइक्रोमीटर से मापेंगे या हम किससे मेजर करेंगे, तो means measuring device and technique, कौन सी तकनीकी का हम यूज करने वाले हैं। अब दोस्तों जैसे कि हम एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाएं, when we measure a weight of weight या quantity of any object, suppose मान लो आप किसी भी ऑब्जेक्ट की क्वांटिटी मेजर करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट की, तो इसको ऑब्जेक्ट में 4.07 ग्राम प्लस माइनस 0.02 ग्राम यदि आप इसको बताते हो तो मींस इसमें uncertainty है। प्लस माइनस पॉइंट जीरो टू की ग्राम है जो uncertainty होती है, means the actual value for the weight being measured, जो हम वेट माप रहे हैं उसकी वैल्यू, वैल्यू है वो क्या 4.05 ग्राम एंड 4.09 ग्राम के बीच में वेरी करेगी, क्योंकि यदि हम 7 में पॉइंट टू ऐड करेंगे तो 9 हो जाएगा और यदि 7 में लेस करेंगे तो 4.05 होगा। तो मीन्स इसकी जो करेक्ट वैल्यू होगी वो इसी के बीच में होगी। तो ये जो आपका होता है, इस तरह से हम किसी भी रीडिंग्स को मेजर करते हैं जिसमें प्लस माइनस रखते हैं, तो इसको बोला जाता है uncertainty Analysis. अब uncertainty Analysis दो प्रकार का होता है, जिसमें एक रैंडम uncertainty होती है और एक होती है सिस्टमेटिक uncertainty. रैंडम का मतलब होता है दोस्तों, if we take 5 numbers of reading, suppose हम कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं और एक्सपेरिमेंट के दौरान हम 5 रीडिंग्स लेते हैं फॉर द सेम मेजरमेंट के लिए। यदि हम डिस्चार्ज मेजर कर रहे हैं वेंचुरीमीटर से और उसको हम 5 बार रीडिंग्स को नोट कर रहे हैं सेम मेजरमेंट में एक्सपेरिमेंट के दौरान, तो we found some variation between measured value. तो हमको इसमें क्या होता है, अलग-अलग वैल्यू मिलती है। या सपोज हम किसी भी स्पेसिमेन की हार्डनेस को चेक करें तो अलग-अलग जगह पे हम चेक तो हार्डनेस ही कर रहे हैं, लेकिन हमको रीडिंग्स सेम मटेरियल के स्पेसिमेन पे अलग-अलग आ रही, जबकि एक किसी भी स्पेसिमेन की एक ही हार्डनेस होगी वैल्यू। तो इसमें क्या होता है, द रैंडम uncertainty प्रोड्यूस होती है, इसके अंदर प्रेजेंट होती है, क्योंकि इसमें जब हम वेरिएशन पाते हैं किसमें, मेजर्ड वैल्यू में, हम जो माप रहे हैं कि सपोज हमने अलग-अलग रीडिंग्स ली हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के एक्सपेरिमेंट के दौरान, तो हमको अलग-अलग 5 रीडिंग्स पांचों ही डिफरेंट मिली हुई है, सेम रीडिंग्स कोई भी नहीं है, लेकिन नियरेस्ट हैं वन टू इन अदर। तो इसमें क्या होता है, रैंडम uncertainty होती है। And random uncertainty is calculated by this formula, random uncertainty equal maximum value minus minimum value upon total number of readings. Suppose हमने 5 रीडिंग्स ली हैं, 5 रीडिंग्स में एक कोई मैक्सिमम जो सबसे अधिक आई है वो और जो सबसे कम आई है वो, इन दोनों का difference minus upon number of readings 5 से डिवाइड करेंगे। तो उदाहरण के लिए we measure a weight of mango 5 times, which is 1 KG. एक बार 1 केजी आ रहा है, दूसरी बार 1.2 केजी आ रहा है, थर्ड टाइम 1.5 केजी और फोर्थ 0.9 KG and fifth time 1.8 KG. Means all these readings are different. तो फर्स्ट भी कैलकुलेटेड एवरेज, सबसे पहले हम इन पांचों को ऐड करके इसका एवरेज निकाल लेंगे। ठीक, एवरेज वेट निकालने के बाद हम क्या करेंगे, uncertainty को कैलकुलेट करेंगे। तो uncertainty में जैसे इसमें से जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आपकी इसमें क्या है, 1.8 मैक्सिमम वैल्यू है और 0.9 मिनिमम वैल्यू है। इन दोनों का डिफरेंस और टोटल रीडिंग्स कितनी है, 5, तो 5 से डिवाइड करेंगे तो 0.18 आएगा। तो जो 0.18 है ये रैंडम uncertainty है मेजरमेंट में। अब इससे हम फाइनल रीडिंग्स को कैलकुलेट करेंगे तो फाइनल रीडिंग्स में हमारा फाइनल जो वेट होगा ये 1.28, 1.28 है जो ये हमारा क्या है, एवरेज है पांचों का। अब 1.28 प्लस माइनस 0.18 को ऐड करेंगे तो this is the 0.18 is the random uncertainty in the measurement. Clear? I think, I hope आप समझ गए होंगे। uncertainty मतलब अनिश्चितता, जहां पे हमको एक्चुअल 100% करेक्ट हो ये संभव नहीं है, वो एक पर्टिकुलर रेंज में ही वेरी करेगा, या तो प्लस हो सकता है या माइनस हो सकता है। रिजल्ट आपका जो है वो आप एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड नहीं कर पाते। तो वहां पे रिसर्च में या एक्सपेरिमेंट में जहां पे हमारे पास रिसोर्स नहीं होते हैं वहां पे हम क्या करते हैं, uncertainty Analysis को अप्लाई करते हैं। ठीक, सेकंड है systematic uncertainty. A systematic uncertainty is a possible unknown variation in a measurement. जब हम कोई भी डायमेंशंस को मापते हैं तो उसके अंदर जो संभवतः uncertainty होती है मेजरमेंट के दौरान, derive from a set of measurement. Settlement जो हम मेजरमेंट लेते हैं उसमें ही हमारी प्रेजेंट होती है। That does not randomly vary from point to point या from data point to data point. ये हमारी वेरी नहीं करेगी। Just like we measure a length from a tape, यदि हम टेप से मापते हैं तो यदि हमारा टेप स्टील का है तो ये एनवायरमेंटल के हिसाब से सपोज हम 3 ईयर से एक ही टेप को यूज कर रहे हैं तो टेप में हो सकता है कि थोड़ा सा डिफॉर्मेशन आ गया हो, तो उसकी लंबाई यदि एलोंगेशन हो जाएगा तो बढ़ जाएगा, तो डायमेंशन अलग बताएगा।
तो मीन्स ये हमारी जो एरर होती है नॉर्मली हमारी इंस्ट्रूमेंटल एरर भी कहलाती है, क्योंकि जो इंस्ट्रूमेंटल एरर होती है उसको हम सिस्टमेटिक एरर के इसमें मानते हैं। सिस्टमेटिक एरर का मतलब है कि हम टेप से मेजर कर रहे हैं और टेप में सपोज क्या हो गई, उसकी लेंथ इंक्रीज हो गई, तो करेक्ट आपको डायमेंशंस नहीं मिलेंगे, क्योंकि आप तो उसको सही समझ रहे हैं लेकिन उसमें तो कुछ वेरिएशन आएगा, एग्जैक्ट आपको पता ही नहीं। या सपोज हम स्केल से मेजर कर रहे हैं तो स्केल की जो डिवीजन है वो आपकी सबसे छोटी डिवीजन क्या है, मिलीमीटर। अब सपोज दो डिवीजन के बीच में आपकी रीडिंग आ रही, तो बताइए आप कैसे उसको मेजर करेंगे, आगे की ओर जाएंगे या पीछे की ओर आएंगे? क्योंकि आपको यदि किसी भी डायमेंशन का मेजरमेंट आपका मिल रहा है आपका सपोज 5.1 के बीच में, मीन्स 5 सेंटीमीटर के बाद 1 मिलीमीटर, इन दोनों के बीच में रीडिंग्स आ रही है, तो ना तो आप 5.1 ले सकते ना ही 5 ले सकते। तो इसको आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस माइनस, क्योंकि उसमें कुछ भी हो सकता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, सिस्टमेटिक अनसर्टेनिटी। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.